आप सभी का स्वागत करता हूं तो 10th class physics के लिए आए देख लेते हैं मैंने आपको एक derivation कराया था यानि वो derivation रह रहा है अब या इससे के यानि यह जो आपको मैंने topic कराये हैं इससे पहले था वो derivation तो थोड़ा छुड़वा दिया था तो आए उस derivation को देख लेते हैं यानि focal length और capital R होता है radius of curvature तो formula क्या हो जाएगा relation between focal length and radius of curvature और वो formula आप जानते है F is equals to R by 2 होता है capital R upon 2 तो आए देख लेते हैं किस किस के बीच रिलेशन देखना है रिलेशन देखना है आपको focal length यह नहीं small f के बीच small f और focal length क्या होती है small f साइने definitions मैंने करार रखी है आपके याद होनी चाहिए तब यह आपको अच्छे समझाएगा तो relation between focal length and radius of curvature ठीक है radius of curvature होती है capital R तो यानि relation बताना है इन दोनों की बीच तो इसमें भी दो ड़ीरिशन हो जाएंगे एक हो जाएगा आपका कौन के वो के लिए और एक हो जाएगा आपका convex के लिए तो पहले देख रहते हैं और कों के ओ मीरर और कों के ओ मीरर धीक में है बात ख्लियर के लिए इससे फज़ेक्व बंदे्ध बेना जा लेते हैं हैं और पोल और प्रिंसिपल फोकस से खोके लाइन जाती है जिसे आप क्या कहते हैं प्रिंसिपल एक्सिस ठीक है तो यह पोल हो जाएगा मिरर का राम आप रख सकते हो M1 M और यह मिरर कौन सा है कौन के हो मिरर बात के लियर है यहां पर जो पोइंट होगा उसे आप प्रिंसिपल फोकस कहते हैं और उउस से जट्डबल डिस्टेंस पर एक पोइंट होता है जिसे आप सेंटर Maule कर वेक बहिचर कहते हैं बात सुझा आई है तो जो ऋ सेंटर ओफ कर वेचर है वो प्रिंसिपल फोकस से ज कैसा होता है double होता है यह fp का कैसा होता है double होता है clear है तो इसे थोड़ा और आगी मान दो देख लिए ना आप अपनी हिसाब से adjust कर लें double distance पर होना चाहिए देखो infinity पर कोई object रखी है तो महां से एक light ray आ रही है और वो कैसी आ यह parallel to the principle axis यह इसमें फस्ट ला लगा दो आपको बता है फस्ट ला के अनुसार प्रिंसिपल फोकस आफ्टर दर रिफ्लेक्शन फ्रॉम दा कौन के उमिरर कौन के उमिरर से रिफ्लेक्शन के बाद वो कहां से होके जाएगी प्रिंसिपल फोकस से पास होके जाएगी क्लियर है तो देखो यहां पर कुछ नहीं करना बस एक है ना बस इतना ही डाइग्राम है बस एक normal ड्रॉ करना है center of curvature C पे से है ना इस point पर और इस point को आप कुछ भी मान सकते हो है इस point को आप B मान सकते हो है तो इसे C से B पर एक क्या करना है नॉर्मल ड्रो करना है क्लियर है नॉर्मल यानि जो perpendicular होता है यानि देखो इस surface के कैसा है यह 90 अंगल बना रहा है तो इसलिए क्या है वो नॉर्मल है बात समझ वारी होगी आपको देखो यहां पर मान लो एंगल बन रहा है थीटा क्लियर है यहां पर यह दिए एंगल बन रहा है थीटा तो आपको पता है इससे जस्ट डबल डिस्टैंस पर यह है तो यहां एंगल कितना हो जाएगा टू थीटा यानि इसमें एक factor याद रखेंगा यह है लग उस तरीके से एक राइट एंगल ट्राइं ट्राइंगल और आप मान के चलो यह डिस्टैंस कितनी है एक्स है और यह डिस्टैंस कितनी है एक्स तो यानि दोनों डिस्टैंस कैसी है सेम है आपको दिख रहा है उपर का तो यानि कहने को मतलब है यह जो पॉइंट है इससे हैं यहां से यानि ए से जो बी वाला पॉइं लिए यह कंदीशन नहीं की डिस्टेंज यहां है तो यह इंगल तो यहां पर आपको पता है तो यह इन्हीं कितना हो जाएगा तो पर आपको पता होगा corresponding angle यह क्या कहते हैं देख लेना आप इस तरीके से होता है देखो दो parallel lines है है ना तो इसमें मैं angle आपको बताना चाहरा हूँ कि जितना angle यह है मालो theta है तो यह वी उपर वाला भी कितना हो जाएगा theta देख लेना इने क्या कहते हैं तो आप आप यहाँ देखें यह वाली property geometry की आप यहाँ पर लगाते हैं तो यह angle 2 theta है ठीक है यह line के बीच और इस line के बीच तो इस line और उस line के बीच यहनी सारा angle भी कितना हो जाएगा 2 theta ठीक है तो उसी बोई वाली बात है जितना angle यहाँ पर उतना ही उपर तो ऐसी जितना angle 2 theta यहाँ पर है उतना ही उपर हो जाएगा और आखो बता है 2 theta पूरा है तो देखें यह theta हो जाएगा और आधा यह भी theta हो जाएगा यानि theta theta हो जाएगा और देखो यहाँ पर बात सब्सक्राइब आपको सारी तो बस यह डाइग्राम आपको कंप्लीट हुआ थोड़ी सी लेंग्वेज इसके बारे में लिख देनी है क्या कहना है हाँ एक काम और करेंगे इसमें यहां से नॉर्मल ड्रो कर लेंगे उपर से प्रिंसिपल एक्सिस पर और इसका नाम चाह और इधर जो रहता है है इस साएड माइनस की रहती है यह डिस्टैंस है न उधर अधर होती ही तो प्लस होता है क्योंकि भूआ यह कैसे रहेगी माइनस आर तो यह है आपको डैग्राम इसमें आपको कोई दिक्कर नहीं होगी इस डाइग्राम को आप बहुत अच्छे समझ देना आजिए देखते हैं फिर आगी चलते हैं तो देखो इसकी language में बोल देता हूँ क्या कहेंगे let us consider a concave mirror M1 P M2 clear है फिर क्या कहेंगे the light ray parallel to the principal axis या इसमें ये भी बता सकते हो कि principal focus F of center of curvature C है तो ऐसा कहेंगे आप let us consider M1 P M2 be a concave mirror of principal focus capital F and center of curvature capital C focal length small f and radius of curvature capital R जानी बता दो है न फिर क्या कहेंगे the light ray parallel to the principal axis passes through the principal focus after the reflection from the concave mirror तो फिर क्या कहेंगे देखो C से B पर एक normal draw कर रहे हैं तो we draw a normal from center of curvature to the point B ठीक है बाकी सब कुछ diagram में दिखी रहा है then इसके बाद देखो delusion समझने जी बहुत important delusion है बहुत अच्छे समझना इसे है और मैं दूसरा जो easy वाला method है वह बता रहा हूं नहीं तो method book में दे रखा है उससे तो समझना बहुत ही मुश्किल हो जाता है ठीक है तो कई सालों से वह method यूज नहीं कर रहे हैं क्योंकि वह बिल्कुल समझ नहीं आता था इस्टुडेंट्स को तो यह बहुत अच्छा वैदर है इससे देख लीजिए क्योंकि यह सारा है a right angle triangle by bltøy- sea high positive एंसा रिए क्या है प्रपंडिकुलर ठीक है थिक नहीं है तो आप इसमें चैन थीटा लगा दो थेंटन सारा है औरdoes्पर जांद क्योंकि क्योंसरे थू ऐखने है और तक की बात हो हुई यह सियर्टश बमनाने की तो बेस क्या है इस्ट हिолн बात संवारी है, equation first डाल दो इसे, या अभी थोड़ा रुख जाओ, देखो, एक बात है, यह जो theta angle है, very small है, तो theta is very small angle, theta is very small angle, जब theta is small angle है, तो पता क्या होता है, so, जो tan theta है, या cos theta है, है ना, या coat theta है, या कुछ भी है, यह सब हट जाते हैं, tan हो, coat हो, sec, cosec हो है ना, और sin, cos हो, कुछ भी हो, वो हट जाते हैं, के वल, angle बचता है, तो tan theta is nearly equal to किसके बराबर हो जाएगा, theta के, यानि tan theta की value जो है र लगवग theta की value के बराबर हो जाएगी, कब, जब theta की value क्या हो, बहुत कम हो, theta बहुत small angle हो, तो tan theta की place पर आप क्या लिख दोगे, theta, तो this implies that, theta बराबर आजाएगा, bn upon cn, clear है, equation first, यहां तक समय बारा होगा आपको, और फिर देखो, क्या करना है आपको, यह जो triangle लिए दे cbn, अब यह बादा ले लो, fbn, तो in triangle, fbn, we have, यह जो triangle में भी यही काम करना है, tan theta लगाओ, लेकिन यह theta angle नहीं है, 2 theta angle है, तो tan 2 theta, बराबर perpendicular कितना है, bn, upon base कितना है, fn, ठीक है, और यहां भी ऐसी करना है, because, भई, theta angle नहीं small है, तो 2 theta के कोई जाज़े बढ़े नहीं होगा, तो 2 theta angle is very small, यहां भी यही बादी property लगाएंगे, और जब angle small हुआ, तो जो tan 2 theta था, वो लगभग किसके बराबर हो गया, 2 theta गया, so है न, तो जो 2 theta है, वो किसके बराबर हो गया, bn, upon fn के है, न, bn upon fn के है, यहां तक सभी हमारा है, इधर देख लिजी, अब देखो, theta की value आप रख सकते हैं, equation first से, तो देखो, theta की value क्या रखोगे, equation first में, bn, first से क्या रखोगे, bn upon cn, ठीक है, यहाँ theta की value रख दी, equation first से, और यह बराबर ऐसी ही रहेगा, bn upon, यह है fn, और यहाँ से रखी है value, तो side में देख दो, from first, equation first, तो bn से bn, cancel हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर n से n, cancel मुत कर देख, तो यह क्या बचेगा, fn, देखो, 2fn, cross multiply करो, किसके बराबर आजाएगा, cn की, बात क्लिए रहे हैं तक, 2fn, cn के बराबर आया, अगर एक बचाओ, यह जो, यह है आपका, कौन के ओ mirror, इसका curvature, यानि इसका जो घुमाओ है, वो थोड़ा कम हो, कम कैसे हो, यानि इसका घुमाओ ऐसे जादे है, तो ऐसे जादे होगा, तो point n और point p, point p, थोड़ा और दू चला जाएगा, क्योंकि ऐसे घुमाओ जादे हो जाएगा, फिर इस तरीके से, इस तरीके से यह दी होगा तो, तो point p, थोड़ा और दूर होगा, क्योंकि point p, तो surface ता है न, लेकिन इस घुमाओ जो है, curvature कम होगा, तो point p और point n, फिर कहा होगे, और pass हो जाएगे, यानि curvature कम ह होगा, तो point q और point n, फास फास होंगे, ठीक है, तो यही बात मान के चलेंगे, है न, मान के चलो, if curvature, if curvature of mirror, यदि mirror का जो गुमाओ है, curvature है, वो कैसा है, is, है न, क्या कहेंगे, small है, come है, ठीक है, तो, curvature कैसा है, कम है, तो curvature यदि कम होगा, तो आप मुझे बताएं, point p कैसा होगा, point n के समीफ होगा, तो इसका मतलब है, है रातों मैं लिख देता हूँ, point p is near to point n, फुदर को इस इस इस्थित में क्या हो जाएगा, जो point p, point n के बराबर हो जाएगा, तो देखियो, fn जो distance है, fn, वो लगभग fp के बराबर हो जाएगी, इतनी से अंतर है, थोड़े से अगर छोड़ दो, प्यारी fn जो distance है, है न, fn जो distance है आपकी, वो लगभग किसके बराबर हो जाएगी, वो जाएगी fp के बराबर, यानि, n की जाएगा, पी आजाएगा, क्योंकि n और p में जाए अंतर नहीं है, n और p, point पास पास है, तो n माल लो, n ले लो, या p ले लो एक ही बात है, तो हम p ले रहे हैं, तो fn जो है, यानि, n की जाएगे, क्या point आजाएगा, p, यानि, जो fn distance है, वो लगभग किसके बराबर जाएगी, fp के, और दूसरी बात, जो cn distance है, वो भी लगभग किसके बराबर जाएगी, cp के, ठीक है, तो देखो, इस स्थिति में क्या जाएगा, या जाएगा, 2fp, बराबर, इधर आजाएगा, cp, यहां तक सब्सक्राइब आ रहा है आपको, तो 2fp किसके बराबर आया, cp के, आपको देख नहीं रहा है न, तो मैं उसे side में लिख देता हूँ, यहां तक तो देखी रहा है, है न, देखो, इधर लिख देता हूँ उपर, तो यह पर बताओ, so, यह जो fn की जगे क्या रख हो है आप, fp, और इधर cn की जगे, cp, अब आप देखके बताओ, fp की value कितनी है, fp की value कितनी है, minus के f, ठीक है, तो minus के f, और cp की value कितनी है, cp की value है, minus के r, डाग्राम चे देखें, तो minus से minus से आपको cancel हो जाएगा, और यह formula proof हो जाएगा, f is equals to r by 2, तो को upon में ले आओ, तो यही तो होता है, आपने याद गर रखा है, focal length की definition में, यह formula आपके याद है, focal length क्या होती है, radius of curvature की half होती है, यह इसे कह सकते है, it is the relation between focal length and radius of curvature, यह यह भी कह सकते हो, hence the focal length is half of radius of curvature, बत सुझाई, तो यह पूरा derivation आपका complete हो गया है, जो क्या था relation था focal length और radius of curvature की बीच, ठीक है, तो इसे देखो, कर लो इसे है न, बिल्कुल same derivation रहेगा आपका, किसके लिए, convex के लिए, आपका बिल्कुल same derivation हो जाएगा, बिल्कुल भी अलग नहीं होगा, ठीक है न, तो उसका diagram बस थोड़ा सा अलग है, तो मैं diagram बना देता हूँ बस, है न, तो आप इस वीडियो को post करके note कर लेंगे, मैं इसका diagram रफ कर रहा हूँ, कॉन्वेक्स के लिए देख लेते हैं, क्योंकि अलग नहीं है, इसलिए साथ ही करा दो, तभी अच्छा समझ जाएगा, तो देखो, convex lens ऐसे बनता है, है न, यानि जो उभरा हुआ पार्ट है, convex उभरा हुआ, वो कैसा है, reflecting है, M1 और ये M2, बीट से एक line जाती है, जैसे principle axis कहते है, ये pole है, और इसका center of curvature वगरा है, सब चीज़े, वो इस तरफ होंगी है, तो मान दो center of curvature है, और यहाँ पर मान दो क्या है, principle focus है, लाइटरी parallel आएगी, आपको पता है, जैसे की, है न, फिर मैंने बता रखाया है, कि वो टकरा के वापस जाएगी, लेकिन पहले इने मिला दो आप, टकरा के वापस इसी सीध में जाएगी, इस तरीके से, है न, बता रखाया है, बिल्कुल ऐसे diagram है, और देखो महाँ पर भ नोर्मल की चो, प्रिंसिपल एक्सिस पे, और इस पॉइंट को एन बान दो, बिल्कुल ऐसे ही करना है सब कुछ, ये एंगल थीटा हो जाएगा, तो ये जस डबल, इस डिस्टेंस पर जो है, फूट थीटा हो जाएगा, इसके अनुसारे न, किलिए है, आप देखो, ये ए फिर क्या कहेंगे, हाँ, ये भी कहा दो, और फोकल लेंथ, वो और प्रिंसिपल फोकस कैपिटल एफ, एंड सेंटर ओफ करवेजर कैपिटल सी, क्लिए है, और क्या कहेंगे आप, देखो, ये फोकल लेंथ, इसमोल एफ, इधर बनेगी यहाँ पर, इधर, और कैपिटल इधर है, तो फिर क्या कहेंगे, एंड, फोकल लेंथ, इसमोल एफ, एंड रेडिस ओफ करवेजर कैपिटल आ, इस तरीके से, ठीक है, डाइग्राम के बारे में फिर और जादे बात नहीं करनी, दैन, तो दैन, बिल्कुल सारा प्रोसेस वो का वही है, आप देख लो, सबस आप कर लेंगे, इसमें कोई दिक्कत वाली बात आपको नहीं लेगेगी, बहुत आसान है ये, है न, एक डाइडिसन करना है, कौन के हो के लिए, डाइग्राम फिर दूसरे में बनाना है, और वाकी ये सब कुछ सेम है, है न, तो आप देख लेंगे, समझ लेंगे, कोई प